आज का जो प्लान है 32 32 में 4 विडियों के साथ बहुत प्यारा से लिवेशन बनाया गया है इस मकान के बाद यह है किसमें आपको 4 विडियों मिलता है kitchen यहाँ पे quality bathroom मिलता है सीडी इस तरीके से बनाए गए सीडीक नीचे सापा जा सकते हैं इस तरीके से यहां पे इस पेस्पेस दिय गया ज़्यादा देरी नहीं करें कि आपको डेटेयल भताएंगे चले plan को सुरू करते हैं तो जो भी जाएगे तो सारी चीज़े समझाएगे प्लान को देख लिए इस तरीके सब के पूरे प्लान आप रहे घुट सकते हैं दोस्तों कितने नमभर फालम होगे चार चारा छार वारास चार शूला नमबर फालमे उसको मैं तस तरीके से हो जायेंगे और अंदर के जो भी दिवाल है फाफ इंची बाहर की दिवाल 10 इंची रखने का दो रीजन है पहला सेप्टी इससे कोई तोड़कर के मकान में घुसे न और दूसरा एक ही ओ रहता है न कि खिड़की वगरा आप लगाते है तो दिवाल में क्रेक वगरा डेबलप होता है तो उस चीज को overcome करने के लिए फिर minimize करने के लिए यहां पर 10 इंजी की दिवाल बाहर के साइट रखे जाती दोस्तों तो आप इस तरीके से इसको consider कर सकते हैं दोस्तों यह हो गया आपका पूरा इस तरीके से पूरा प्लान चलिए इसका प्लिंथ लेवल हम थोड़ा सा डिवाइ भी रख सकते हैं but at least 3 फिट कम सकम रखे वह लोग मकान बहुत ज़्यादा डाउन रख देते हैं जो देखने में भी अच्छा लगता है प्लस आपको मकान बारी से भी प्रोटेक्ट करता है ठीक है तो आप देख सकते हैं इस तरीके साब को प्रोक्लान होगे यहां से अपक इसको बता दूँगा ठीक है तो यहीं जैसाब सीड़ी आप देख लिए इस तरीके साब के सीड़ी बनाए गई है यह इस तरीके से डॉग लगड में और सीड़ी मीचे साब किंटी हो जाएगे तो यहीं एक गेस्ट रूम दिया गए इसका द्रोजा आपका यहां पे रहे नुक लिए यह पूरे प्लात बनाएगे तो आप देख सकते हैं इस तरीके से पहला रूम रहेगा यह आपका हो जायेगा दूसरा रूम भी आपको यहां पर भड़ते हैं ता आगन एरी आपको मिल जाएगे यह आपका रहा Since Вы जगा पर आदेखे पी आपकर रहेगा किच पीछिक साइड में आपको यहाँ पहला बेटो एंड यह आपको दूसरा बेटो मिलते हैं साइज में आपको आगे बताऊंगा तो पूरा वीडियो आपन तक देखें और चैनल पसंद रहें लाइक से रहें जरूर करें दोस्तों कि ऐसे वीडियो बनाने में बहुत सारी मेहन लगती है दोस्तों तो लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करें तो यह आप देख सकते हैं पीछी को देख लएज है इसके नीचे साब बड़े आजा सकते हैं सीडी समझ लिए चौझ आई तीन फिर से शेंची है त्रेड उसन नंची है और यह की जो लेंडिंग हम पहर इस तरीके से निकाल दाए दोस्तों यह पहला रूम है इसका द्रोज आप पर यहां पर लग जाएगा आगे बढ़ते हैं ते पूरा लंब सागनेरिय आपका रहेगा यहां पर रहेगा यहां पर लग जाएगा इधर देखते हैं तो आपको किचे मिलता है पीच एक प्रण्ट हो गया इसका मकान का 32 32 में पूरा प्लान बनाया गया है और 11 फिट यहां से अगर यहां की बात करें बाई यहां पे थोड़ा सा गलत रेडिंग ले लिए 11 11 का रूम आपको यह मिलेगा दूस्तों ठीक है दूसरा रूम भी अगर बात करें तो सेम वही साइज है साइज में कोई डिफरेंस नहीं है सेम साइज है यहां रभवाई 11 का किचन साथ बाई साड़े साथ का दूसरा रूम यहाँ पे जो है ये भी 11 फिट बाई 11 फिट मिलेगा बीच में आपका ये ट्वालेड बाथ रूम आपका 6 फिट इन्टू साड़े 6 फिट का और ये आपका होगे 12 फिट ये वाला रूम आपका 12 फिट है और यहां पे एक सीडी का साइज साड़े तीन फिट है, दूसरे का साड़े तीन है, बीच में छे इंची आपका रेलिंग लगाने के लिए, तो यह इस तरीके से पूरा आपको यह प्लान मिलेगा, इस तरीके से आप इस प्लान को देख सकते हैं, इसका स्क्रीन सॉट लेना ह तो आप स्क्रीन सॉट ले सकते हैं, तो छोटा सा वीडियो, छोटा सा प्लान आपको कैसा लगा, कमेंट करके जलू बताईएगा, तो मिलते हैं दूसरे वीडियो के हम तो तक्लिप दे लेता हूं, धन्यवाद दोस्तों